मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत अगर आपने फॉर्म भर दिया है तो आप अपने फॉर्म का स्टेटस कैसे देख सकते हैं कि आपका फॉर्म सक्सेसफुल सबमिट हुआ है या फिर नहीं हुआ है, आपके आधार कार्ड बैंक खाते में जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है, हमारे बैंक खाते में डीबीटी अनेबल है या फिर नहीं है। डीबीटी अनेबल होगा तभी हमारे खाते में हजार रुपए आएंगे। तो ये सब कुछ डिटेल आप ऑनलाइन अपने स्मार्टफोन से चेक कर सकते हैं। अगर आपने लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत फॉर्म भर दिया है तो इस तरह से आप ये आवेदन पत्र प्राप्ति रसीद डाउनलोड कर सकते हैं, प्राप्ति फॉर्म आप प्रिंट कर सकते हैं, अपने मोबाइल में पीडीएफ में सेव रख सकते हैं। तो अगर हमने लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत फॉर्म भर दिया है तो इस तरह से हमें आवेदन पत्र प्राप्ति ये फॉर्म आपको डाउनलोड कर लेना जरूरी है, तभी हमें यह पता चलेगा कि लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत हमारा ऑनलाइन फॉर्म भरा जा चुका है। अगर इस तरह का हमें आवेदन पत्र प्राप्ति फॉर्म प्रिंट हो रहा है, डाउनलोड हो रहा है, तो इसका मतलब हमारा फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है और हमें दस जून से हर महीने की दस तारीख को हजार हजार रुपए मिलेंगे। जिन महिलाओं के ऑनलाइन फॉर्म भरे जा चुके हैं उनकी इस लाड़ली बहना योजना के पोर्टल पर लिस्ट जारी होगी कि किन किन महिलाओं को 10 जून से हजार हजार रुपए महीने के मिलने शुरू हो जाएंगे और साल के बारह हजार रुपए मिलेंगे। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इस लाड़ली बहना योजना में फॉर्म भरने के लिए सबसे जरूरी दस्तावेज क्या है। एक नंबर दस्तावेज है समग्र परिवार या फिर समग्र आईडी कार्ड। समग्र पोर्टल द्वारा जारी परिवार आईडी अथवा सदस्य की आईडी होना चाहिए, साथ ही आधार कार्ड भी बना हुआ होना चाहिए और समग्र पोर्टल में जुड़े हुए मोबाइल नंबर भी आपके पास होना चाहिए। तो ये तीन डॉक्यूमेंट आपको लाड़ली बहना योजना में फॉर्म भरवाते समय लेकर जाना है। उसके बाद में आवेदन फॉर्म भरने से पहले आपको क्या क्या अपडेट करवाना है, तो आपको आधार समग्र ई के वाई सी करवा लेना है, यानी कि आपके समग्र कार्ड में आपके आधार नंबर जुड़े हुए होने चाहिए। जो महिला मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत फॉर्म भरवा रही है उसका एक बचत खाता होना चाहिए और सिंगल अकाउंट होना चाहिए, जॉइंट अकाउंट नहीं होना चाहिए। साथ ही बैंक खाता आधार लिंक होना चाहिए और डीबीटी सक्रिय होना चाहिए, यानी कि बैंक खाते में आधार कार्ड जुड़ा हुआ होना चाहिए और डीबीटी अनेबल होना चाहिए, तभी आपको 10 जून से हजार रुपए मिलेंगे। अगर आपको ये नहीं पता है कि आपके बैंक खाते में आधार कार्ड जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है, डीबीटी अनेबल है या फिर नहीं है, तो इसी वीडियो में आपको बताएंगे कि आप कैसे चेक कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपके काम की जानकारी बताएंगे, इसलिए आप वीडियो के साथ बने रहिए। उसके बाद में इस योजना को शुरू क्यों किया गया है, तो महिलाओं के स्वावलंबन एवं उनके आश्रित बच्चों के स्वास्थ्य एवं पोषण स्तर में सतत सुधार को बनाए रखने के लिए इस योजना को शुरू किया गया और महिलाओं की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए इस योजना को शुरू किया गया। अब हम आपको बता देंगे इस मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के लिए पात्र कौन है, कौन कौन महिलाएं इस मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना में फॉर्म भर सकती है। तो मध्य प्रदेश की स्थायी निवासी महिला ही इस योजना के अंतर्गत फॉर्म भर सकती है। साथ ही विवाहित महिला ही फॉर्म भर सकती है, चाहे वो तलाकशुदा हो, विधवा हो, परित्यक्ता हो, केवल विवाहित महिला ही फॉर्म भर सकती है। आवेदन के कैलेंडर वर्ष में 1 जनवरी की स्थिति में 23 वर्ष पूर्ण कर चुकी हो या फिर 60 वर्ष की आयु से कम हो, वही महिला फॉर्म भर सकती है।
यानी कि 1 जनवरी से जिनकी उम्र 23 साल हो चुकी है या फिर 60 साल से कम है तो वही महिलाएं इस मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना में फॉर्म भर सकती है। अपात्र कौन है, यानी कि कौन कौन महिलाएं इस मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना में फॉर्म नहीं भर सकती है? जिनके परिवार की सम्मिलित रूप से स्वयं घोषित वार्षिक आय दो लाख पचास हजार रुपए से अधिक है, जिनके परिवार का कोई सदस्य आयकर दाता है, इनकम टैक्स देने वाला है, तो वो महिलाएं फॉर्म नहीं भर सकती है। जिनके परिवार का कोई भी सदस्य भारत सरकार अथवा राज्य सरकार के शासकीय विभाग, उपक्रम, मंडल, स्थानीय निकाय, नियमित या फिर स्थायी कर्मी, सुविधाकर्मी के रूप में नियोजित है, सेवानिवृत्त उपरांत अगर उनको पेंशन मिल रही है तो ऐसे परिवार की महिलाएं इस मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना में फॉर्म नहीं भर सकती हैं। इस मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत प्रत्येक माह महिला को उसकी पात्रता अवधि में हजार रुपए प्रति माह मानदेय राशि भुगतान की जाएगी और आवेदक के स्वयं के आधार लिंक डीबीटी अनेबल बैंक खाते में हजार रुपए भेजे जाएंगे। किसी परिवार की 60 वर्ष से कम आयु की महिला को सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना में अगर प्रति माह हजार रुपए से कम मिल रहे हैं, मान लीजिए किसी महिला को सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना का लाभ मिल रहा है जिनकी उम्र 60 साल से कम है, अगर उनको हजार रुपए से कम पेंशन मिल रही है, मान लीजिए उनको 800 रुपए प्रति माह पेंशन मिल रही है, तो उनको 200 रुपए और दिए जाएंगे, यानी कि पूरे हजार रुपए हर महीने इस मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत दिए जाएंगे। मध्य प्रदेश की मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना में फॉर्म भरने के लिए किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं लिया जाता है, बिल्कुल फ्री में फॉर्म भरा जाता है। सबसे पहले ऑफलाइन फॉर्म भरा जाता है। ऑफलाइन फॉर्म आप अपने नज़दीक या फिर आपके क्षेत्र में जहां पर भी शिविर है वहां पर आप जमा करवा सकते हैं। ग्राम पंचायत, वार्ड कार्यालय, आंगनवाड़ी केंद्र में जहां पर भी फॉर्म भरवाए जा रहे हैं ऑनलाइन ऑफलाइन, वहां पर आप फॉर्म भरवा सकते हैं। लाड़ली बहना योजना में फॉर्म भरने के बाद में क्या प्रक्रिया होगी, तो सबसे पहले आवेदन फॉर्म ग्राम पंचायत या फिर वार्ड कार्यालय या फिर कैंप स्थल पर उपलब्ध होंगे, वहां पर आपको फॉर्म लेना है। कैंप स्थल, ग्राम पंचायत या फिर वार्ड कार्यालय पर आवेदन फॉर्म की लाडली बहना पोर्टल ऐप में प्रविष्ट की जाएगी, यानी कि ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। उसके बाद में आवेदन फॉर्म की प्रविष्टि के दौरान महिला का फोटो लिया जाएगा और उसके बाद में आवेदन फॉर्म की प्रविष्टि के बाद प्रपत्र ऑनलाइन आवेदन क्रमांक को पावती में दर्ज करके आवेदक को दिए जाएंगे, यानी कि ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद में ऑफलाइन फॉर्म में आपके आवेदन संख्या दर्ज करके आपको पावती पत्र वापस दिया जाएगा। अगर आपको वापस पावती पत्र नहीं दिया गया तो आप इस पोर्टल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपने मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत फॉर्म भर दिया है तो आप अपने फॉर्म का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। साथ ही आपका आधार कार्ड बैंक खाते में जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है, डीबीटी एनेबल है या फिर नहीं है, तो आप कैसे देख सकते हैं। आप, आपके समग्र आईडी कार्ड में आधार ई के वाई सी हुई या फिर नहीं हुई, आप कैसे पता कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है आवेदन स्थिति, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में इस तरह से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें मिलता है आवेदन की स्थिति में ऑनलाइन पंजीयन क्रमांक, यानी कि आपने जो लाड़ली बहना योजना में फॉर्म भरा है, आपको जो एप्लीकेशन नंबर दिए गए वो एप्लीकेशन नंबर टाइप कर सकते हैं, या फिर आपके जो समग्र कार्ड है उसमें समग्र कार्ड में सदस्य के जो महिला के समग्र क्रमांक है वो यहाँ पर टाइप करेंगे। ये कैप्चा कोड दिए गए हैं, ये टाइप करेंगे और खोजें पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही साथियों हम खोजें पर क्लिक करेंगे तो मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत जो हमने ऑनलाइन फॉर्म भरवाया है उसका स्टेटस इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आवेदक क्रमांक दिए जाएंगे, हमने फॉर्म भरा है उसके एप्लीकेशन नंबर, उसके बाद में जो भी महिला है उसका नाम, उसके बाद में समग्र आईडी कार्ड के संख्या, जिला का नाम, आवेदन की स्थिति क्या है, भरा हुआ है या फिर नहीं है, संभाग कौन सा है, स्थानीय निकाय कौन सा है, ग्राम पंचायत का नाम, गांव का नाम या फिर वार्ड संख्या या फिर परिवार का समग्र आईडी कार्ड के नंबर और आधार कार्ड लिंक की स्थिति। अगर यहाँ पर नहीं दिया हुआ है तो इसका मतलब आपके समग्र कार्ड में आधार नंबर नहीं जुड़े हुए हैं। दूसरा ऑप्शन है डीबीटी की स्थिति उपलब्ध नहीं है, यानी कि आपके बैंक खाते में आधार कार्ड नहीं जुड़ा हुआ है, डीबीटी अनेबल नहीं है, तो हमें यहाँ पर मिलता है उपलब्ध नहीं है। और पावती यहाँ पर व्यू दिया गया है, यहाँ से पावती भी आप डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, प्रिंट नहीं कर सकते हैं। और प्रिंट नहीं होने का मुख्य कारण है कि आपके समग्र आईडी कार्ड में आधार नंबर नहीं जुड़े हुए हैं, साथ ही आपका आधार कार्ड बैंक खाते से नहीं जुड़ा हुआ है, डीबीटी अनेबल नहीं है। तो जो मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत आपको 10 जून से हजार रुपए दिए जाएंगे। अगर आपका यहां पर उपलब्ध नहीं है डीबीटी में और आधार लिंक स्थिति में नहीं आ रहा है तो आपको हजार रुपए नहीं दिए जाएंगे, आपको साल के बारह हजार रुपए नहीं मिलेंगे। तो अगर किसी महिला का फॉर्म स्टेटस में आधार लिंक की स्थिति में नहीं आ रहा है, डीबीटी की स्थिति में उपलब्ध नहीं आ रहा है, तो उनको अपने बैंक में आधार कार्ड जुड़वाना है, डीबीटी अनेबल करवाना है, साथ ही अपने समग्र कार्ड में ई केवाईसी करवाना है ताकि आपको 10 जून से हजार रुपए मिल सके। अब हम आपको एक ऐसा फॉर्म दिखाते हैं जिनमें आधार लिंक की स्थिति में हाँ दिया गया है और डीबीटी की स्थिति में सक्रिय दिया गया है। मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के इस पोर्टल पर आवेदन की स्थिति में आधार लिंक की स्थिति में हाँ दिया गया है, तो इसका मतलब समग्र आईडी कार्ड में ई केवाईसी हो चुकी है और डीबीटी की स्थिति में सक्रिय दिया गया है, यानी कि जुड़ा हुआ है आपका आधार कार्ड बैंक खाते से और डीबीटी भी अनेबल है। तो अगर आप अपना पावती पत्र यहां से डाउनलोड करना चाहें तो इस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही हम व्यू पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में हमने जो फॉर्म भरा है उस फॉर्म को यहां से प्रिंट कर सकते हैं और इसे सेव अपने पास रख सकते हैं। ये हमारे पास प्रूफ है कि मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत हमने फॉर्म भर दिया है। तो इस तरह से आप ये फॉर्म प्रिंट भी कर सकते हैं और यहां से अपने पास पीडीएफ में डाउनलोड करके अपने मोबाइल में रख सकते हैं। तो आपका जो फॉर्म है वो आधार लिंक की स्थिति में नहीं नहीं होना चाहिए, हाँ होना चाहिए। तो आप में कमेंट करके बताएं कि आपके फॉर्म के स्टेटस में आधार लिंक की स्थिति में नहीं आ रहा है या फिर हाँ आ रहा है, डीबीटी की स्थिति में सक्रिय आ रहा है या फिर उपलब्ध नहीं आ रहा है। तो जिनके आधार लिंक की स्थिति में नहीं आ रहा है और डीबीटी की स्थिति में उपलब्ध नहीं आ रहा है, वो अपनी आवेदन पत्र की प्राप्ति यहाँ से डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। तो जिन महिलाओं के आधार लिंक की स्थिति में हाँ आ रहा है और डीबीटी की स्थिति में सक्रिय आ रहा है, उन्हीं महिलाओं के यहाँ से आवेदन पत्र की प्राप्ति प्रिंट हो रही है, डाउनलोड हो रही है। और जिन महिलाओं के आवेदन की स्थिति में आधार लिंक की स्थिति में हाँ आ रहा है और डीबीटी की स्थिति में सक्रिय आ रहा है, तो उन्हीं को हजार रुपए दिए जाएंगे। यानी कि ये सही फॉर्म होने का प्रूफ है कि यहाँ पर आधार लिंक की स्थिति में हाँ होना चाहिए और डीबीटी की स्थिति में सक्रिय होना चाहिए, तभी आपको इस मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत हर महीने के हजार रुपए और साल के बारह हजार रुपए दिए जाएंगे। अगर आपको ये जानना है कि आपके नज़दीक कैंप है या फिर नहीं है, तो आपको क्लिक करना है कैंप विवरण पर। उसके बाद में यहाँ पर सबसे पहले संभाग को सिलेक्ट कर लेना है, जिला सिलेक्ट कर लेना है, स्थानीय निकाय, ग्राम पंचायत या फिर जोन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर ग्राम या फिर वार्ड का नंबर यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, डेट ऑटोमेटिक रहेगा, कैप्चा कोड टाइप करेंगे, खोजे पर क्लिक करेंगे तो हमारे क्षेत्र में जहां भी जिस स्थान पर कैंप है तो उसकी डिटेल इस तरह से आ जाएगी। अगर आप मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना की सूची देखना चाहते हैं कि किन किन महिलाओं को हजार हजार रुपए दिए जाएंगे, ये सूची हम कैसे देख सकते हैं, तो इस मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के पोर्टल पर हमें सूची मिल जाएगी और ये सूची हमें मिलेगी 1 मई 2023 से। अगर आपको हेल्प डेस्क नंबर चाहिए तो यहाँ पर हेल्प डेस्क नंबर भी दिए गए हैं। अगर हमें मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए, हेल्प चाहिए, तो यहाँ पर हेल्प डेस्क नंबर दिए गए, ईमेल आईडी दी गई है, यहाँ से आप मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के लिए हेल्प ले सकते हैं। आवेदन की स्थिति आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। आपका डीबीटी सक्रिय होना चाहिए और आधार लिंक में भी स्टेटस हाँ आना चाहिए, तभी आपको मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना के अंतर्गत हजार रुपए दिए जाएंगे। अगर आपने मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना का कैंप में जाकर फॉर्म भरवा दिया है तो आवेदन पत्र की प्राप्ति भी यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। आपके मन में कोई सवाल या विचार है तो आप हमें कॉमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से रिप्लाई दिया जाएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।